Aniruddhacharyaji, एक ज़माने में कहते थे कि फिल्में जो है वो समाज का आईना हुआ करती है और फिल्मों में जो दिखाया जाता है वो कमोबेश वही स्थिति होती है जो समाज में चल रही होती है। अभी जो वर्तमान समय में जिस तरीके से तमाम सारी वेब सीरीज चल रही है, फिल्में जिस तरीके से आ रही हैं, हर फिल्म में कोई ना कोई आइटम सॉन्ग मिल जाएगा, ये फिल्में वैसी नहीं रही जैसी कभी हुआ करती थी। और आप कहते हैं कि भाई फिल्में देखने ना, मतलब फिल्मों को देखने पर आपका आपत्ति है, तो ऐसा क्यों है, आप क्यों कहते हैं?
भाई आज की फिल्में आप अपनी बेटी के साथ देख ही नहीं सकते, इतनी अश्लील होती हैं। अब अश्लील पैसा भी दो और पैसे दे के अश्लीलता देखने जाएं, हम अपनी बेटी, यदि हम अपने बच्चों को फिल्म दिखाने ले जाएं तो हमारे बच्चे तो और बिगड़ जाएंगे, हमारी बेटियां तो और रास्ता भटक जाएंगी। तो जिसको देखने से रास्ता भटके वो देखना अच्छा है या जिससे रास्ता मिले वो अच्छा है? तो पिक्चरों का काम आजकल तो केवल सनातन को, संस्कृति को समाप्त करना है, तो वो अपने तो षड्यंत्र के तहत ये कार्य कर रहे हैं और वो इसमें सफल भी हैं।
कभी सेंसर बोर्ड को लेकर के आपने कोई आपत्ति उठाई?
बिल्कुल, हमें सेंसर बोर्ड से ये कहना है कि ऐसी मूवियों को क्यों हम एग्री कर रहे हैं, क्यों हम उसे इजाज़त दे रहे हैं कि आप जाओ और बेटियों का चरित्र बिगाड़ो, बेटों को चरित्रहीन बनाने की प्रेरणा, शराब पीने की प्रेरणा, चरित्रहीनता की प्रेरणा कहाँ से मिल रही है? मूवियों से मिल रही है। आजकल केवल मूवियाँ नहीं, सीरियल जो टीवी पे चल रहे हैं वो सीरियल भी खतरनाक है। आजकल की लड़की अपने सास से डरती है। एक लड़की विवाह के पहले ये चाहती है, सारी नहीं कुछ परसेंट, कि मेरी सास ना हो, क्योंकि सासों को इतना डेंजर दिखाया है सीरियलों में कि बेटियां डर गईं। अब बताइए, हमारे भारत में तो सास माँ है, कौशल्या और सीता का संबंध देखिए, लेकिन उसे डेंजर तरीके से भारतीय महिला को दिखाया गया, विदेशी महिला को सॉफ्ट रूप में दिखाया गया सीरियलों में। इससे क्या हो गया कि बेटियों की बुद्धि में सास के प्रति नफरत पैदा हो गई। इसलिए आजकल बेटियां अपने शादी हुई तुरंत अलग होती हैं, हमें सास से कोई लेना देना नहीं। कैसे होगा? कल को आपका बेटा कह दे कि मैं अलग रहूंगा तो फिर कौन बुढ़ापे में आपका सहारा? ये तो ईश्वर की जो व्यवस्था है वो व्यवस्था चरमरा जाएगी। इसलिए उस व्यवस्था को बनाए रखने के लिए हमें संस्कारवान बेटा चाहिए, संस्कारवान बेटी चाहिए। और संस्कार आप बॉलीवुड से तो संस्कार की उम्मीद कर ही नहीं सकते।